सभी देखने वालों को जय माता दी। आज अष्टमी नवमी स्पेशल में मैं कंचका पूजन के लिए तीन भोग एक साथ बनाने वाली हूँ। कैसे सुबह की जल्दबाजी में आप केवल आधे घंटे में ये तीनों भोग बना सकते हैं, किन चीज़ों का ध्यान देना है बनाते हुए, साथ ही जानेंगे ये भी कि कंचका पूजन के समय क्या सावधानियाँ दे, कौन सी चीज़ों का ध्यान दे ताकि कंचका खुश हो जाए, भगवती खुश हो जाए, आपके लिए ये नवरात्रि फलदायी हो सके। विशेष है वीडियो, अंत तक देखिएगा। तो सबसे ज़्यादा टाइम लेते हैं काले चने पकने में, तो इन्हें आप यदि हो सके पाँच छः घंटे के लिए भिगो दीजिएगा। यदि नहीं भिगोए हैं, भूल गए हैं, उसका भी आइडिया दूंगी। मैंने पहले से भिगो दिया था, धो लिए थे पहले, तो मैं पानी के साथ उबालने इन्हें डाल दूंगी। पानी आप इसमें इतना डालें जितने चने हैं उससे हल्का सा ज़्यादा बस, क्योंकि सूखे ही बनाने हैं, बहुत पानी तो नहीं चाहिए हमें। नमक यहाँ डाल दीजिएगा। जब नमक उबलते हुए चनों में डाल देते हैं ना, तो वो चनों के बीच तक जाता है, जिससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। यदि आपने इंस्टेंट बनाना है तो आप चने धो के डाल दीजिए यहाँ पे ऐसे ही। अब पाँच से छः बिसल आपको लगानी होगी यदि आपने भिगोया नहीं है। अब सुनिए आइडिया इन्हें जल्दी बनाने का। तो चने तो पकने में लेके टाइम, जब तक चने उबलेंगे तब तक हम बाकी के दो भोग बना लेंगे, क्योंकि सुबह सुबह की जल्दबाजी में कंजका पूजन होता है। कन्याओं को कई जगह पूजा के लिए भी जाना होता है, कुछ बच्चियों को तो स्कूल भी जाना होता है, तो उनका समय बहुत कीमती है, ये ध्यान दें। तो इसे साइड वाले चूल्हे पे उबलने के लिए लगा लेते हैं, यहाँ बना लेते हैं तब तक हलवा। तो हलवे के लिए शुद्ध देसी घी ही आप लें, माता के लिए बनना है तो शुद्ध देसी घी में बनाएं, शुद्धताओं का विशेष ध्यान दें। आटा इसमें डाल दिया है मैंने। अब आटे को हमने बहुत अच्छे से भूनना है जब तक इसमें से खुशबू ना आ जाए। लो फ्लेम पे ही भूनना होता है, जिसमें पाँच सात मिनट लग ही जाते हैं। जब तक आटा भूनता आइए तब तक आपको कुछ विशेष बातें बताती हूँ। जैसे विधान है कि नौ कन्याओं को पूजा जाता है, क्योंकि जो नवरात्र हैं उसमें नौ दिनों तक देवी माँ की पूजा की जाती है, अलग-अलग देवियाँ हैं उनकी पूजा की जाती है, तो उन्हीं को माना जाता है। जो नौ कन्याएं आती है ना, नौ छोटी बच्चियाँ आती है, उन्हीं को वो देवी माँ माना जाता है कि ये नौ देवियाँ आई है, ये माताएं हैं। उन्हें अपने इच्छा के मुताबिक या जिस लायक आपको भगवान ने बनाया है उस लायक उन्हें दक्षिणा दी जाती है या गिफ्ट भी दिए जाते हैं अपने हिसाब से। जैसा आपकी बोलते हैं ना, जैसी जेब वैसा आप गिफ्ट दे सकते हैं, लेकिन देना चाहिए कुछ ना कुछ, अच्छा खाना खिलाएं उन्हें। ये तीन भोग तो बनते ही बनते हैं, ये बना के खिलाएं आप उन्हें, मतलब वो देवी माता खुश हो जानी चाहिए, वो कंचका है, वो लड़कियां खुश हो जानी चाहिए। तो माना जाता है कि उससे जो भगवती माता है वो भी खुश हो जाती है। तो यहाँ देखिए आटा बिल्कुल ऐसा भुन जाना चाहिए, खुशबू बहुत अच्छी आ जाती है। इस टाइम बहुत बढ़िया खुशबू आ गई है इसकी। अब इसमें हमने चीनी डाल देनी है। तो चीनी आपको कितनी लेनी है, जितना आटा था उससे आधी। मैंने कहा कि हम इंस्टेंट बनाएंगे, कोई चाशनी नहीं बनाई, कोई कुछ नहीं किया, कोई चीनी को नहीं पीसा है मैंने, साबुत चीनी ही डाल दी है। जब ये हल्का हल्का पिघलने लगेगी ना, पकते हुए जैसे पिघलने लगती है चीनी, उसके बाद इसमें पानी डालिएगा। इससे गेटअप बहुत अच्छी आती है जो हलवे की होती है। अपना के देखिएगा इसको, टेस्ट भी बहुत गज़ब का आता है। तो जैसे ही चीनी इसमें हल्का सा पिघलना स्टार्ट हुई, पानी इसमें डाल देंगे। पानी को मैंने हल्का सा उबाल लिया था, गुनगुना पानी है। जितना आटा था उससे डेढ़ गुना ज़्यादा पानी डाल दिया है। अब हम चलाते जाएंगे जब तक कि जो हलवा है पैन से अलग ना हो जाए। तो कंजका पूजन में नौ देवियों के साथ साथ एक छोटे बच्चे को, लड़के को भी पूजा जाता है, देव उसे माना जाता है। उसकी पूजा का भी विशेष विधान है, क्योंकि जहाँ पे भी आपने देवी माता के देखिए, कहीं भी टेम्पल देखे होंगे, जहाँ पे भी कोई बड़ी शक्तिपीठ बनी है, वहाँ पे साथ में मंदिर भैरव का भी बना होता है। वो उसी को दिखाता है कि देवियों के साथ साथ एक भैरव उनकी रक्षा के लिए हमेशा ही साथ होता है। इसीलिए नौ देवियों के साथ एक देव को भी पूजना एक विधान में आता है, तभी ये पूजा कंप्लीट मानी जाती है। तो यहाँ जो आटा है देखिए पैन से अलग हो गया था, कुछ मेवे भी डाल दिए हैं, तो भोग भी बन चुका है। तो हलवा बन गया। इस टाइम को दो विसल आ गई है चने में। अब हमने पूड़ी भी बनानी है, तब तक चने पक जाएंगे, उनकी टेंशन मत लीजिए। और लास्ट में हम उन्हें बढ़िया सा छौंक लगाएंगे। यहाँ गेहूं का आटा लिया था, हल्का सा नमक, हल्की सी अजवाइन डाल दीजिएगा, टेस्ट पूड़ी में अच्छा आ जाता है। अब पानी लेते हुए वैसे ही इसका आटा गूंदना है जैसे चपातियों का गूंदते हैं, बस हल्का सा टाइट इसका आटा लगाइएगा, बिल्कुल हल्का, या जैसा चपातियों के लिए होगा वो भी चलेगा। कोई इसे भिगोना नहीं है, इंस्टेंट पूड़ी बनने वाली है, कोई बेकिंग सोडा नहीं, कुछ नहीं डालना। बस क्या कीजिएगा, जब आटा ऐसा डो बन जाए जिस टाइप का मैंने अभी बना लिया है, इस टाइप का ये जब डो बने देखिए, उसके बाद हाथ में हल्का हल्का घी लगाते जाइएगा, एक आधी बूंद पाँच मिनट के लिए मसल लीजिएगा, बस आपका काम हो जाएगा। पूड़ी एकदम बलून के जैसी फूली फूली बनेगी। तो ये काम कीजिएगा, लेकिन यहाँ पे पाँच मिनट लगाइएगा, कम टाइम हो तो दो तीन मिनट ही लगा लीजिएगा। ऐसे घी लेते हुए बढ़िया से इसको मसल लीजिएगा या गूंद लीजिएगा, जिससे कि पूड़ी एकदम सॉफ्ट, एकदम फूली हुई बनेगी। अच्छा सा देखिए आटा यहाँ पे लग गया है, बिल्कुल ऐसा आटा है।
आइए अब इसे इंस्टेंट बनाने चलते हैं। तो चनों में तीन विसल अब आ चुकी है, मैंने गैस को बंद किया है। अब चने को हम ठंडा होने देंगे, उसमें से हमने स्टीम नहीं निकालनी, तब जब तक हम पूड़ी बनाएंगे तब तक स्टीम ठंडी हो जाएगी, उसके बाद उसको छोंक लगाएंगे हम। देखिए ऐसे हो जाएगा ना काम आसान, क्योंकि चना बनने में टाइम लगता है। यदि हम सोचे कि चना ही उबालेंगे उसे ही तड़केंगे तब तो घंटों लगेंगे आपके, ऐसे आधे घंटे में काम हो जाने वाला है। ऐसी पूड़ी बेलनी है, बहुत पतली भी नहीं होनी चाहिए, वो कभी भी नहीं फूलती है जो बहुत पतली होती है। कागजी पतला नहीं बेलना है, बहुत मोटी भी ना हो तब वो पकेगी नहीं। बस ऐसी ही बनानी है, दो तीन एक साथ बना लीजिए, उसके बाद इन्हें तल लेंगे हम। हल्का घी लगा लीजिए यदि आपको लगे कि चिपके, तो मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ। मशीन भी है पूड़ी की, मैं नहीं उसमें बनाती हूँ, बड़ा ही झंझट का काम लगता है मुझे। बस ऐसे ही बेलिए बनाते जाइए। घी या तेल ले लीजिए तो उसमें इसे तलना है। अच्छा खासा पहले तेल को सेक लीजिए, ठंडे तेल में नहीं डालनी है तब पूड़ी फूलती नहीं है। मीडियम इसमें हीट होनी चाहिए। बस ऐसे हम इसमें डालते जाएंगे, हल्का सा ऐसे छन्नी से इसे हल्का दबाते जाइए, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से, एकदम ये फूलती जाएगी बिल्कुल ऐसे। तो मैंने एक ही पहले डाली है ताकि पता चल सके कि जो तेल है वो उसमें अच्छा खासा सेक है या कुछ कमी है। तो देखिए फूल चुकी है बढ़िया से, पतली ही है, देखिए कागजी पतली नहीं लेकिन हल्की पतली ही बनानी है। देखिए कितनी बढ़िया फूल गई, एकदम बढ़िया से। तो ऐसे ही ये सभी फूल जाएगी, हम ऐसे ही बनाते जाएंगे, कोई टेंशन नहीं है, सब फूलेगी अब। तो ये मैंने निकाल ली है, बस ऐसे ही हम आगे भी इसमें जो पूड़ियाँ हैं वो ऐसे डालते जाएंगे। अब कंचका पूजन में आपको एक तो ये ध्यान देना है कि किसी भी चीज़ में गलती से जो लहसुन प्याज है वो नहीं डालना है, कहीं टच भी नहीं होना चाहिए। इस चीज़ का विशेष ध्यान दे, शुद्धताओं का ध्यान दे। आपके आसपास यहाँ वहाँ कहीं अंडे का सेवन या कहीं मांस का सेवन आसपास भी नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान देना है। कंजकाओं को जब आप खाना खिलाएं तो तीन भोग तो देखिए ये बनते ही हैं। अब आसपास की कंजकाएँ हैं या अपने भी देखिए बेटियां होती है फैमिली में, तो हमें पता होता है उनकी पसंद का कि वो क्या चीज़ें खाते हैं, तो आप वो चीज़ें भी बना सकते हो साथ साथ उनके लिए। जितना आप दे सके उतना दीजिए, उन्हें देवी माता समझिए, बढ़िया से उनकी पूजा कीजिए, बस वो खुश तो समझिए कि भगवती माता भी खुश। तो पूड़ियाँ भी बन गई। अब चलते हैं चने देखने। स्टीम ठंडी हो गई थी, ढक्कन खोल लिया है, तो खुशबू तो बहुत अच्छी आ गई है, जैसे पकने की खुशबू होती है ना चने की, वैसी आ चुकी है। अब हम एक चना उठा के दबा के देख लेंगे। ये देखिए बिल्कुल ऐसे चने उबालने हैं आपने, बिल्कुल ऐसे पक्के हो लेकिन मैशी ना हो, मतलब ये मेल्ट ना हो जाए, वो टेस्टी नहीं बनते हैं। सूखा चना तो साबुत ही अच्छा लगता है। पक चुका है बढ़िया से। आइए अब तड़का इसे लगाते हैं। अब लास्ट भोग है जो बनना है। यहाँ तेल ले ले, घी ले ले जिसमें बनाना है। इसमें क्यूमन सीड्स डाल दिया है क्योंकि इसमें लहसुन प्याज तो देखिए हमें नहीं डालने हैं, अब अदरक यहाँ पे डाल देना, अच्छी खुशबू आ जाती है, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अच्छा होता है। बाकी यहाँ पे हल्दी डाल देंगे, नमक जैसे कि पहले से मैंने डाल दिया था। अब यहाँ पे मैंने लाल मिर्च भी डाली थी, कुछ मैंने यहाँ पे कटी हुई भी डाल दी है, क्योंकि छोटी बच्चियों के नहीं खाया जाता है तीखा, लेकिन कुछ बच्चों को पसंद होता है तो ऐसे काट के डाल देंगे, उनके हिसाब से दे सकते हैं। हल्के पानी के साथ चना यहाँ डालिएगा, हल्के पानी के साथ, बिल्कुल सूखा नहीं बनाना है, नहीं तो ठंडा होने के बाद वो बहुत ही अजीब से सूखे हो जाते हैं जो गले में लगते हैं। हल्के पानी के साथ यहाँ डालिएगा। तो मैंने यहाँ हल्का सा ना धनिए का जो सूखा पाउडर होता है वो यहाँ डाल दिया है खुशबू के लिए। आप चाहे तो वैसे चना मसाला भी डाल सकते हैं यहाँ पे, लेकिन बस शुद्धताओं का ही ध्यान देना है। ये देख लीजिएगा, यदि आप डालना चाहे तो वो भी यूज़ किया जा सकता है। ढक देते हैं इसे तीन मिनट के लिए, केवल इसे हमने पका लेना है। उसके बाद कंजका की थाली बन जाएगी। तो मैंने इसे तीन मिनट के लिए पका लिया। ढक्कन उठा के देखेंगे, पानी बढ़िया से सूख चुका है, बहुत अच्छी खुशबू आ चुकी है, चने बन चुके हैं। तो हमने देखिए तीनों भोग बना लिए, आधा घंटा ही लगेगा जिस वे से मैंने बताया है आपको। तो, तो ये लीजिए कंजका पूजन स्पेशल थाली लग गई है। इसमें आपको एक चीज़ डालना बिल्कुल नहीं भूलना है, वो है मौसमी फल। मतलब जब ये पूजा होती है, अष्टमी नवमी होती है, उस टाइम जो सीजनल जो फल होता है वो हमें लेना चाहिए। तो आजकल होता है ना सेब, तो सेब काट के लिया है। कहते हैं कि थाली तभी कंप्लीट मानी जाती है जब इसमें मौसमी फल हो। तो सबसे पहले तो भगवती माता की पूजा की जाती है, अपने पूजा स्थान पे बैठ के पूजा कीजिए, उन्हें ये भोग लगाइए, उसके बाद कंजका के पाँव धुला के उन्हें भोग खिलाइए, जितना आपसे बन सके उतनी दक्षिणा गिफ्ट उन्हें दीजिए। तो जो नवरात्रि की पूजा है वो कंप्लीट मानी जाती है। उसके बाद यदि आपके उपवास हैं तो वो आप खोल सकते हैं, या उपवास भी ना हो तो आप खाना खा सकते हैं। तो आई होप कि वीडियो को फुल एंजॉय किया होगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मिलेंगे ऐसी ही किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।